दोस्तों, G S and G K capsule series के पार्ट थ्री सीरीज में आपका स्वागत है। और पार्ट वन और पार्ट टू अभी तक आप हमारे चैनल पे नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को जाके ज़रूर देखें। प्लेलिस्ट बना हुआ है G S and G K के, उसके अंदर आप पार्ट वन पार्ट टू का दोनों का वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं। टोटल साठ क्वेश्चन है जो कि बहुत ही काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। मैं सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लिया हुआ हूँ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल को आप अभी तक Subscribe नहीं किए हैं तो Subscribe जरूर करें और बेल बटन को प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो पार्ट थ्री सीरीज का स्टार्ट करते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहला क्वेश्चन। तो जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है कि ब्लैक बॉडी किसकी विकिरण को अवशोषित कर सकती है? केवल उच्च तरंगदैर्ध्य को अवशोषित कर सकती है। शीत ऋतु के दिनों में हम मौसम किस प्रकार का होने का पर ज़्यादा ठंड महसूस करते हैं? साफ मौसम। हमेशा साफ मौसम होता है तो क्या होता है कि हमें ठंड ज़्यादा लगती है वो शीत ऋतु के दिनों में। मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? वो वाष्पीकरण के कारण जल ठंडा रहता है। प्रादेशिक तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? गाल्टन ने सबसे पहले उत्पन्न किया था। धन ध्वनि का तात्व किस पर निर्भर करता है? ध्वनि का तात्व आवृत्ति पर निर्भर करता है। विमानों में आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? प्राक्षेप तरंग का उपयोग किया जाता है। मनुष्य को ध्वनि कंपन की अनुभूति किस आवृत्ति सीमा में होती है? बीस से दो हज़ार हर्ट्ज तक सीमा में होती है। लगभग बीस डिग्री सेल्सियस तापक्रम पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिकतम होती है? लोहा। तो चलिए देखते हैं सड़सठ नंबर ऑफ क्वेश्चन। ध्वनि के किस लक्षण के कारण कोई ध्वनि ग्रेव या पतली श्रिल होती है? तारत्व पिच के कारण। किसके द्वारा सबसे अधिक ध्वनि प्रदूषित होता है? हवाई जहाज की उड़ान भरने के, के दौरान सबसे ज़्यादा अधिक ध्वनि प्रदूषित होता है। कौन सी प्रक्रिया प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित होती है? ध्रुवण प्रक्रिया दोनों में घटित होती है। ध्वनि का प्रभाव मानव के कान में कितने समय तक रहता है? ए वन का दस सेकंड तक रहता है। कितने तरंगे किसके कारण प्रतिध्वनि उत्पन्न करता है? परावर्तन के कारण। एक व्यक्ति को अपनी प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तन तल के कितने दूर खड़ा रहना चाहिए? छप्पन फीट दूर खड़ा रहना चाहिए।
आइसोटोपिक ध्वनि के किस सिद्धांत पर कार्य करता है? परावर्तन के सिद्धांत पे कार्य करता है। पास आती रेलगाड़ी की सीटी की आवृत्ति या तीव्रता बढ़ती जाती है, ऐसा किस घटना के कारण होता है? डॉपलर प्रभाव के कारण होता है। किस एक प्रकार की तरंग का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? अवरत्न तरंग का प्रयोग किया जाता है। एक जेट वायुयान टू मैक के वेग से हवा में उड़ान उड़ रहा है। जब ध्वनि का वेग तीन सौ बत्तीस मीटर है तो वायु की चाल कितनी होती है? ये होती है सिक्स सिक्सटी फोर मीटर। लगभग बीस डिग्री सेल्सियस के तापमान पर किस माध्यम में ध्वनि की गति अधिक होती है? लोहा की। एक जैव पद्धति जिसमें पराश्रव्य ध्वनि का उपयोग किया जाता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं सोनोग्राफी। देखते हैं इक्यासी नंबर क्वेश्चन, कौन सी तरंगें शून्य में संरचना नहीं कर सकती है? ध्वनि तरंगें। वह उपकरण जो ध्वनि तरंगों की पहचान तथा ऋजुलेखन के लिए प्रयुक्त होता है कहलाता है सोनार। प्रकाश तरंग किस प्रकार प्रकार की तरंग है? अनुप्रस्थ तरंग प्रकाश तरंग है। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसके द्वारा प्रस्तावित किया जा गया था? हाइगेंस के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। किस घटना के आधार पर प्रकाश तरंगों के अनुप्रस्थ होने की पुष्टि होती है? ध्रुवण के कारण। प्रकाश के विद्युत चुम्बकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? मैक्सवेल ने की थी। किसने सर्वप्रथम यह दिखाया कि प्रकाश तरंगों का वितरण होता है? गेमाल्डी ने सबसे पहले दिखाया था। कौन सी घटना प्रकाश और ध्वनि दोनों में घटित होती है? दोस्तों ये क्वेश्चन ग्रुप डी में पहले आ चुका है, वो ध्रुवण में घटित होती है। कौन सा सिद्धांत प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि करता है? व्यक्तिकरण का सिद्धांत प्रकाश के तरंग की प्रतिकृति करता है। चंद्रमा से पृथ्वी तक आने में प्रकाश को लगभग कितना समय लगता है? एक सेकेंड लगता है। दोस्तों ये क्वेश्चन भी पहले ग्रुप डी एग्जामिनेशन में आ चुका है। तो दोस्तों आपको जो भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ कि इम्पोर्टेंट आ चुका है तो उस क्वेश्चन का रिपीट होने की ज़्यादा संभावना है, तो उस क्वेश्चन को आप नोट डाउन करें, दिमाग में बैठा के रखें और हमें इस वीडियो के अंत में आप बताएं कि आपको हर एक वीडियो पार्ट में मैं आपको तीस तीस क्वेश्चन बता रहा हूं, तो आप खुद से कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हैं वो कमेंट के थ्रू ज़रूर बताएं। और आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें और Pandey Guruji पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।